नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आज के वीडियो में। आज हम लोग पढ़ेंगे magnetic field के लिए फार्मूला, किसी बार मैग्नेट की वजह से हम लोग magnetic field कैसे निकाल सकते हैं। तो देखिए, तो अगर, अगर हमको magnetic field निकालनी है तो ये डिफाइन किया जाता है force per unit pole strength, force per unit pole strength is called magnetic field. तो अब जैसे मान लीजिए कि सपोज that हमारे पास कोई मैग्नेट है, इसका पोल स्ट्रेंथ एम है, इससे आर डिस्टेंस पर यहाँ पर magnetic field बतानी है, तो हम यहाँ पर क्या रखेंगे, एक छोटा सा ऐसा मैग्नेट रखेंगे, टेस्ट चार्ज टाइप का, बहुत ही हल्का मैग्नेट होना चाहिए, एकदम मैग्नेटिक नीडल की तरह। और इसका जो पोल स्ट्रेंथ है वो मान लेते हैं एम not है। तो ये वाला मान लीजिए इस पर एफ फोर्स लगा रहा है, तो इस पॉइंट पर magnetic field बी डिफाइन किया जाएगा force per unit pole strength, मतलब एफ अपान में एम not. अब हम एफ की वैल्यू रख देते हैं। एफ की वैल्यू क्या हो जाएगा, म्यू नॉट अपान में four pi M one M two upon में आर स्क्वायर, और साथ ही साथ ये वाली क्वांटिटी। तो ये देखिए एम not से एम not गया कट, तो फार्मूला क्या आ गया magnetic field का, फार्मूला आ गया म्यू नॉट अपान में four pi M by R square. तो ये फार्मूला भी यूज कर सकते हैं हम लोग, और ये फार्मूला भी जगह जगह पर यूज किया जाएगा, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड वाले चैप्टर में हम लोग करते थे। और magnetic field का जो यूनिट होता है वो टेस्ला होता है। और इसके बाद हम आते हैं magnetic field due to dipole. तो आइए देखते हैं magnetic field due to dipole. तो dipole का मीनिंग यहाँ पर है मैग्नेटिक dipole. तो इसमें हम तीन सिचुएशन, अ, कंसीडर करेंगे। तो पहला सिचुएशन है एक्सियल पोजीशन पर, तो एट एक्सियल पोजीशन। तो आइए जानते हैं कि एक्सियल पोजीशन पर हम लोग कैसे निकाल सकते हैं किसी मैग्नेटिक dipole की वजह से magnetic field. तो हमारे पास ये मान लेते हैं कि एक मैग्नेटिक dipole है, सपोज that कि ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, दोनों पोल के पोल स्ट्रेंथ सेम होते हैं। ये मान लेते हैं कि मिड पॉइंट है और मिड ये जो, अ, लेंथ है वो मान लेते हैं इधर एल है, इधर भी एल है, और इसके मिड पॉइंट से एक्सियल डिस्टेंस एक्स पर एक हमको पॉइंट है और यह पॉइंट पी है और यहीं पर हमको नेट magnetic field निकालनी है। तो नॉर्थ पोल की वजह से जो magnetic field होगा वो क्या होगा, मान लेते हैं बी एन है, और साउथ पोल की वजह से जो magnetic field का डायरेक्शन, अच्छा magnetic field का डायरेक्शन भी इसमें इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ पोल से लाइंस बाहर की तरफ निकलती हैं तो नॉर्थ पोल की वजह से जो magnetic field का डायरेक्शन होगा वो बाहर की तरफ होगा, अवे फ्रॉम द पोल होगा, और साउथ पोल की वजह से टुवर्ड्स द पोल होगा। तो दोनों एक दूसरे के क्या हैं, अपोजिट हैं। तो इसका मतलब नेट magnetic field अगर हमको निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा, आपस में माइनस करना पड़ेगा इनका। और यहाँ पर भी एक चीज नोट करने वाली बात यह है कि dipole मोमेंट का डायरेक्शन और बी नेट का डायरेक्शन सेम है, जैसा कि इलेक्ट्रिक dipole के केस में हम लोग देखे थे। तो आइए निकालते हैं। तो बी नेट अगर हमको निकालना है तो बस B N minus B S कर दीजिए। अब बी एन का मतलब म्यू नॉट अपान में four pi small M by, अब यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो एक्स माइनस एल है, तो एक्स माइनस एल का whole square minus B S का मतलब इसकी वजह से यहाँ पर चेक करना पड़ेगा, तो म्यू नॉट अपान में फोर पाई एम अपान में एक्स प्लस एल का होल स्क्वायर। अब इसको कॉमन वॉमन ले लेके सॉल्व करेंगे, फिर आगे देखेंगे कि क्या आता है। तो आइए देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो इसमें से अगर हमको बी नेट निकालनी है तो ये देखिए कॉमन हो जाएगा, म्यू नॉट अपान में फोर पाई कॉमन हो जाएगा, एम कॉमन हो जाएगा, वन अपान में एक्स माइनस एल का whole square minus one upon में एक्स प्लस एल का होल स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करने वाली बात रह गई, तो इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। म्यू नॉट अपान में फोर पाई एम बाहर, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, एक्स प्लस एल का whole square minus x minus L का होल स्क्वायर, इसका मल्टीप्लाई नीचे करेंगे तो a minus b a plus b, a square minus b square whole square हो जाएगा। बस थोड़ा सा और बढ़ाते हैं आगे, म्यू नॉट अपान में four pi into m x square plus L square plus two x L minus x square minus L square plus two x L divide by, नीचे देखिए, नीचे हम लोग चाहें तो एल स्क्वायर को छोड़ भी सकते हैं, एक्स स्क्वायर के कंपेयर में क्या है, एक्स स्क्वायर काफ़ी बड़ी क्वांटिटी है एल स्क्वायर के कंपेयर में, तो इसको छोड़ा जा सकता है, एक्स के पावर फोर लिख देते हैं। ये देखिए दोनों कैंसिल हो गए आपस में, तो अब देखिए कितना आ जाएगा, म्यू नॉट अपान में four pi M into two L into two X, क्योंकि two X L two X L four X L हो जाएगा ना, तो फोर एक्स एल और एम यहाँ पर है, तो इसको हम इस तरह से लिख दिए, नीचे एक्स के पावर फोर। अब देखिए small M into two L को क्या कहते हैं, कैपिटल एम, dipole मोमेंट कहते हैं। तो देखिए इस चीज़ को हम लिख सकते हैं म्यू नॉट अपान में four pi, two into capital M, मतलब ये टू और इसके जगह पर कैपिटल एम, और ये इससे कैंसिल हो जाएगा तो नीचे एक्स क्यूब हो जाएगा। तो इसका मतलब एक्सियल पोजीशन में magnetic field का ये क्या हो गया हमारे पास, फार्मूला हो गया। अच्छा, ये बात एकदम नोट करने वाली है कि एक्सियल पोजीशन में बी नेट का डायरेक्शन dipole मोमेंट के डायरेक्शन में होता है। तो ये चीज़ हम यहाँ पर नोट करके लिख देंगे कि in axial position, in axial position B net is along the dipole moment capital M. B net dipole moment capital M के अलोंग होता है। अब आइए जो है इक्वाटोरियल पोजीशन भी देख लेते हैं इसमें। जी, अब इक्वाटोरियल पोजीशन में क्या होता है, दूसरा हम लोग कर लेते हैं एट इक्वाटोरियल पोजीशन। तो इक्वाटोरियल पोजीशन में क्या होता है कि इसमें ये देखिए हमारे पास एक dipole हो गया और इस dipole में मान लेते हैं कि ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, ये मिड पॉइंट है। तो मिड पॉइंट ये चीज़ जो है स्मॉल एल होती है, ये स्मॉल एल हो जाएगी और ये स्मॉल एल हो जाएगी, तो वर्टिकल कर लिए। अब देखिए साउथ की वजह से जो magnetic field का डायरेक्शन होगा वो बी एस हो जाएगा, नॉर्थ की वजह से बी एन हो जाएगा। अब ये थीटा है तो ये थीटा हो जाएगा, ये थीटा है तो ये थीटा हो जाएगा। तो बी एन का एक इधर की तरफ कंपोनेंट ले लेंगे, बी एन कॉस थीटा, और एक इधर की तरफ कंपोनेंट ले लेंगे बी एन साइन थीटा।
उसी तरह से बी एस का एक कंपोनेंट इधर की तरफ ले लेंगे तो हो जाएगा हमारा बी एस कॉस थीटा, और नीचे की तरफ ले लेंगे तो हो जाएगा बी एस साइन थीटा। अब हम लोग इस डायग्राम में क्या देख रहे हैं, डायग्राम में हम लोग ये देख रहे हैं कि बी एन और बी एस जो हैं इनके मैग्नीट्यूड तो बराबर हैं, क्योंकि ये लेंथ ये लेंथ सेम है, जितना पोल स्ट्रेंथ एन का होता है उतना ही साउथ का भी होता है। तो इसका मतलब अगर मैग्नीट्यूड में देखा जाए तो जितनी वैल्यू बी एन की आएगी उतनी ही वैल्यू बी एस की आएगी। तो हम लोग यहाँ पर ये चीज़ इस तरह से कर सकते हैं कि सिंस जो मैग्नीट्यूड ऑफ बी एन है वही मैग्नीट्यूड ऑफ बी एस है, इसका मतलब ये हो जाता है कि इनके जो वर्टिकल कंपोनेंट हैं ये कैंसिल हो जाएँगे और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आपस में जुड़ करके नेट magnetic field देंगे। Thus B net is equal to क्या हो जाएगा, B N cos theta plus B S cos theta, क्योंकि वर्टिकल तो आपस में कैंसिल हो गए। अब चूँकि बी एन बी एस के बराबर है, इनके मैग्नीट्यूड आपस में बराबर हैं, इसलिए ये लिख सकते हैं two B N cos theta. तो बस आप इसमें वैल्यू रखिए और उसके बाद देखिए किस तरह से आता है। बी एन का मतलब कितना हो गया, म्यू नॉट अपान में फोर पाई एम बाई डिस्टेंस का स्क्वायर, तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा अंडर रूट में L square plus X square, ये मान लेते हैं कि एक्स डिस्टेंस पर लिया गया है, इसका होल स्क्वायर, और साथ ही साथ cos theta is equal to base upon में हाइपोटेनियस, मतलब एल अपान में हाइपोटेनियस का मतलब अंडर रूट में L square plus X square. तो ये कितना हो जाएगा, म्यू नॉट अपान में four pi M into two L divide by L square plus X square to the power three by two. अब इसमें भी देखिए वही चीज़ है अप्रोक्सीमेशन की बात कि एल स्क्वायर जो है वो काफ़ी छोटी क्वांटिटी है एक्स स्क्वायर के कंपेयर में, तो इसका मतलब B net is equal to हम क्या लिख सकते हैं, म्यू नॉट अपान में फोर पाई कैपिटल एम अपान में एक्स क्यूब। और इसमें क्या है, इसमें हम लोग ये देख रहे हैं, अगर आप डायग्राम को ध्यान से देखें तो dipole मोमेंट का डायरेक्शन होता है साउथ से नॉर्थ की तरफ, इधर से इधर की तरफ होता है, और बी नेट का डायरेक्शन इधर से इधर की तरफ होता है। तो इसमें क्या है कि बी नेट और, अ, dipole मोमेंट एक दूसरे के अपोजिट हैं। तो हम लोग ये बात नोट में लिख लेंगे कि in equatorial position B net is opposite to B net is opposite to dipole moment.
अब आइए इसका एक तीसरा केस भी देख लेते हैं साथ साथ, जो होता है कि एट जनरल पोजीशन। तो आइए, ये सब जितने भी डेरिवेशन है वो एक बार इलेक्ट्रिक फील्ड में इलेक्ट्रिक dipole के साथ किए गए हैं। सेम टू सेम सिमिलरिटी यहाँ पर भी दिख रही है हमको एट जनरल पोजीशन। तो अब इसमें क्या होगा कि जैसे मान लीजिए कि हमारे पास एक मैग्नेटिक dipole है इस तरह से, ये नॉर्थ पोल ये साउथ पोल मान लीजिए, ये नॉर्थ पोल ये साउथ पोल, और ये मिड पॉइंट से एक जनरल पॉइंट हम लोग यहाँ पर थीटा एंगल पर ले लिए हैं जो कि क्या है, पी है। इसी पी पर हमको निकालना है magnetic field. तो अब इसमें देखिए क्या होगा कि इसका जो dipole मोमेंट होगा उसका डायरेक्शन वो ये होगा कैपिटल एम। अब इसके दो कंपोनेंट होंगे, कैपिटल एम कॉस थीटा और यहाँ पर इधर की तरफ कैपिटल एम साइन थीटा। अब हमको निकालना है यहाँ पर, तो इस dipole मोमेंट के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो इस dipole मोमेंट के अकॉर्डिंग ये पॉइंट पी क्या है, एक्सियल पोजीशन है। तो इसका मतलब इसके लिए ये पॉइंट क्या होगा, एक्सियल होगा। तो इसकी वजह से यहाँ पर जो magnetic field होगा वो इधर की तरफ हम लोग लेंगे बी वन। हम लोग इधर की तरफ क्यों ले रहे हैं, क्योंकि अभी हम लोग पढ़े हैं कि एक्सियल पोजीशन में dipole मोमेंट का डायरेक्शन और magnetic field का डायरेक्शन एक ही होता है। अच्छा, अब इसके रिस्पेक्ट में अगर हम लोग देखेंगे तो ये पॉइंट पी क्या है, इक्वाटोरियल पोजीशन है, क्योंकि इसके परपेंडिकुलर है ये। तो इक्वाटोरियल पोजीशन में dipole मोमेंट के अपोजिट डायरेक्शन में magnetic field होता है। तो ये dipole मोमेंट है तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या होगा, इधर की तरफ होगा 90 डिग्री पर बी टू magnetic field, जो कि इस कंपोनेंट की वजह से मिल रहा है। अब इन दोनों का जब हम वेक्टर सम करेंगे तब हमको क्या मिलेगा, बी नेट मिलेगा। तो बहुत आसान चीज है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखिए अगर हमको इसमें बी वन लिखना है तो हम बी वन क्या लिखेंगे, बी वन हम एक्सियल वाला फार्मूला लगाएँगे और dipole मोमेंट के जगह पर एम कॉस थीटा लिखना पड़ेगा। तो फार्मूला होता है म्यू नॉट अपान में फोर पाई टू एम अपान में एक्स क्यूब, ये मान लेते हैं एक्स है, लेकिन हमको एम के जगह पर क्या लेना पड़ेगा, एम कॉस थीटा लेना पड़ेगा। इसी तरह से जब हम बी टू लिखेंगे तो बी टू के लिए हमको क्या लेना पड़ेगा, म्यू नॉट अपान में फोर पाई, इस इक्वाटोरियल का फार्मूला होता है एम बाई एक्स क्यूब, तो एम के जगह पर एम साइन थीटा लेना पड़ेगा। इस तरह से एक्स क्यूब करेंगे। अच्छा, अब देख रहे हैं कि बी वन और बी टू दोनों परपेंडिकुलर हैं, तो दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर होते हैं तो रिजल्टेंट निकालने का फार्मूला क्या है, अंडर रूट में B one square plus B two square. अब आइए बी वन बी टू की वैल्यू रख देते हैं।
तो म्यू नाट अपान में फोर पाई का होल स्क्वायर और साथ ही साथ जो है four m square cos square theta divide by x cube का स्क्वायर और प्लस म्यू नाट अपान में फोर पाई का square m square sine square theta divide by x cube का स्क्वायर। तो जो कॉमन हो रहा है उसको कॉमन ले लेते हैं, जैसे म्यू नाट अपान में four pi common, m common, x cube common, four cos square theta plus sine square theta. तो इसमें हम क्या करेंगे कि कन्वर्ट कर देंगे साइन को कॉस में, तो म्यू नाट अपान में फोर पाई एम अपान में एक्स क्यूब, तो साइन स्क्वायर थीटा की जगह पे लिख सकते हैं one minus cos square theta, तो आ जाएगा one plus three cos square theta. तो ये हो गया हमारा जनरल पोजीशन पर magnetic field निकालने का तरीका। तो इसमें देखिए क्या है कि हम लोग अगर जैसे देखिए एक सिंपल सा चीज दिखाते हैं। अब जैसे ये जनरल फार्मूला हो गया, तो अगर हमको एक्सियल का निकालना है तो एक्सियल के लिए आपको थीटा जीरो लेना पड़ेगा। थीटा जीरो लेने का मतलब है कि कास थीटा की वैल्यू वन हो जाएगी, अब फोर, फोर का अंडर रूट टू आ जाएगा, तो इसका मतलब आ गया ना B net is equal to mu naught upon में फोर पाई टू एम अपान में एक्स क्यूब, आसानी से। और वही चीज अगर हमको इक्वाटोरियल के लिए करना होगा, अगर हमको इक्वाटोरियल के लिए करना होगा तो उसके लिए हम theta is equal to 90 degree लेंगे, और जब आप थीटा 90 ले लेते हो तो कास 90 हो जाएगा जीरो, तो ये हो गया वन, तो मतलब म्यू नाट अपान में four pi m by x cube. तो इसका मतलब ये जो फार्मूला हम लोग कैलकुलेट किए हैं ये बिल्कुल सही है। इस तरह से ये दोनों केसेस हम लोग देख रहे हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही करते हैं, फिर मिलेंगे अगले अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।